कि अलो प्रेंट आज हम लोग winner टृक के अंतर-गाथ सब्ध कुश सजानय के करम मौला सवाल को सीखेंगे कि कैसे इस प्रस्थ को हम लोग बनाते हैं तो कैसे आप लोग इस प्रस्थ को जल्दी से जल्दी बनाएगा आईए सीख लिए तो सबसे पहले या पर कोशन हम ध्यान पर देखेंगे कि साब्ध कोश के अनुसार सजाने पर दूसरे अस्थान पर कौन आएगा यानि दूसरे अस्थान जो आएगा वही हमारा उतर हो जगा तो देखेंगे वहाँ पर वैब दिया है वर्स दिया है व्रेश दिया है व्रेंगलर दिया है और व्रेक दिया है तो इसको सजाना है तो कैसे हम सजाएंगे तो सबसे पहले पहला अस्थान को हम धरेंगे तो देखेंगे कि साबका जो पहला है वो साबका पहला है वो डबलू है तो इससे हमारा कोई करमा नुसारे नहीं मिला उसके बाद देखेंगे कि आर है आर है इसमें भी आर है इसमें भी आर है और इसमें आर है तो इसमें भी हमको कोई नहीं मिला अब हम देखेंगे अब दे को में देख रहे हैं तीन में देख रहे हैं तो सभी में हमको डबलू आर ए डबलू आर ए डबलू आर ए और डबलू आर ए इसमें भी डबलू आर ए तीनों में मिल गया लेकिन हमारा क्रमान उसार नहीं मिला तो चलिए आईए अब हम आगे देखते हैं तो यहां पर P है उसके बाद T है उसके बाद S है उसके बाद N है उसके बाद C है तो सबसे पहले हम देखेंगे कि एक के बाद कौन सबसे नजजीक है तो एक के बाद सबसे नजजीक है वो C है तो C हो जगा, तो C के बद कीए, यह जो हमारा मिला वो पहले अस्थान पर मील गया है पहले अस्थान पर मिल गया, अब उसके बाद देखेंगे कि C के बाद देखिए, C के बाद आता है एक बाद N तो यहां पर हमारा N जो हो गया, G, L, E, R यही हमारा दूसरे अस्थान पर हो जाएगा और यही हमारा उतर कर रहा है आएए हम आगे भी और देख लेते हैं कि कैसे हम तीसरा चौधा और पौचवा अंक हम लोगे सब सजाएंगे तो देखे तीसरा में देखे कहेगा देखे इन के बाद जो आता है पी आता है पी आता है तो वैप जो हो जाएगा वो तीसरा अस्थान पर आजाएगा आप देखेंगे कि एस पहले आता है तो यहाँ पर जो हो जाएगा डवल एस ये चौथे अस्थान पर आजाएगा और जो बच गया वो आजाएगा पांचोवे अस्तान पर तो इस तरीका से हम इसको हम लोग सजा लेंगे तो सबसे पहले पांचोवा देखिए यहां पर पांच पहले मिला पांच पहले मिला एक नमबर पर वेंगलर चार दूसरे नमबर पर मिला और तीन को आप लोग जदा से जदा लोग तक जुरूर शेर कर दीजिगा लाइक कर दीजिगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिगा धन्यवाद